नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि टैम्सुलॉसिन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है Tamsulosin Tablet को कैसे लेना चाहिए और Tamsulosin Tablet की वज़से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Tamsulosin Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Tamsulosin Tablet Alpha Blocker Drug Class की दवा है जिसका उप्योग पुरुशों में Prostate का Size ज्यादा होने पर किया जाता है पुरुशों में Prostate का Size ज्यादा होने को Medical भाषा में Benign Prostatic Hyperplasia या BPH भी कहते हैं पुरुशों में Prostate का Size ज्यादा होने की वज़े से बार-बार पेशाप के लिए जाना, पेशाप को थोड़ी देर भी न रोक पाना, रात को बार-बार पेशाप करने के लिए उठना, पेशाप की थैली को पूरी तरह से ठाली न कर पाना, पेशाप की धार का कम होना, पे Prostate का Size ज्यादा होने की वज़े से हो सकते हैं, पुरुशों में Prostate का Size ज्यादा बढ़ने की वज़े से पेशाप का आना, पूरी तरह से बंद भी हो सकता है, उम्र बढ़ने के साथ Prostate का Size बढ़ना एक सामान्य बात है, और ज्यादा उम्र के व्यक्तियों में Prostate का Size टैम्सुलोसिन टैबलेट प्रोस्टेट के साइस को कम नहीं करती है। टैम्सुलोसिन टैबलेट केवल प्रोस्टेट और यूरिन ब्लैडर की मासपेशियों को रिलाक्स करती है। जिसकी वजह से पुरुशों को पेशाप करने में आसानी हो जाती है। Tamsulosin एक salt नेम है. Tamsulosin टाबलेट को Weltaam और Euromax आदी ब्रैंड नेम से भी जाना जाता है. Tamsulosin टाबलेट 0.4 mg की strength में available है. Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Tamsulosin टाबलेट की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Tamsulosin टाबलेट की वज़े से कुछ side effects हो सकते हैं. जैसे सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, चक्कर आना, सिर घूमने का आभास होना, सर्दी जुकाम होना, नाक का बंध होना, शरीर में कमजोरी होना, कमर में दर्ध होना, छाती में दर्ध होना, छाती में ज्यादा बलगम बनना, दस्त होना, गले में खराश दर्ध होना, उल्टी आने का मन होना, आखों में धुंदलापन होना और नींद अधिक आना आधी साइड इफेक्ट्स टैम्सुलोसिन टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं। कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। क्या सावधानिया रखनी चाहिए। महिलाओं के लिए टैम्सुलोसिन टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए महिलाओं को टैम्सुलोसिन टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए। यदि टैम्सुलोसिन टैबलेट को लेते समय किसी व्यक्ति के पेनिस में 5 घंते से अधिक समय तक इरेक्षन रहता है। या इरेक्षन के दौरान पेनिस के अंदर दर्द रहता है। तो ऐसी स्थिती में डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। क्योंकि अधिक लंबे समय तक पेनिस के अंदर इरेक्षन रहने की वज़़से पेनाईल टिशू डैमेज हो सकते हैं। जिसकी वज़़से पेनिस में इरेक्षन का पर्मानिन्ट लॉस हो सकता है। अगर किसी व्यक्ति को टैमसुलॉसन टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रिडेंट से एलर्जी है। तो ऐसे व्यक्तियों को टैमसुलॉसन टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए। और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका Tamsulosin टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।